हेलो क्लास, कक्षा ग्यारहवीं के रसायन विज्ञान विषय में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे गैसों का अणुगतिक सिद्धांत। गैस के गुणों के बारे में जानने के लिए चार्ल्स बायल डाल्टन ने अनेक नियम प्रस्तुत किए। अब इन सभी नियम को मिला करके एक ऐसे सिद्धांत की आवश्यकता हुई जिसको पढ़ करके हम गैस के सभी गुणों का पता लगा सके। तो इन्हीं नियमों को मिला करके गैसों मतलब बायल का नियम, चार्ल्स का नियम, डाल्टन का नियम, गेलुसाक का नियम, इन्हीं नियम को मिला करके गैस का अणुगतिक सिद्धांत दिया गया। पूर्व में वर्णित गैस के नियम, बायल का नियम, चार्ल्स का नियम, डाल्टन का आंशिक दाब का नियम केवल प्रयोगात्मक प्रेक्षण पर आधारित थे। इन प्रयोगात्मक तथ्य की व्याख्या करने के लिए एक मॉडल की कल्पना की गई, जिसके अनुसार सभी गैस अणुओं से मिलकर बनी है तथा अणु गतिशील होते हैं। गैसों का अणुगतिक सिद्धांत गैसीय व्यवहार के प्रेक्षित लक्षण का स्पष्टीकरण करता है। मतलब यहाँ पे जो गैसों का अणुगतिक सिद्धांत है वो इन नियमों को मिला करके दिया गया है और इसमें गैस किस तरह से व्यवहार प्रदर्शित करता है उसके बारे में बताया गया है। गैसों के गुणों को समझाने का प्रथम प्रयास सन 1738 में बर्नौली ने किया था। बर्नौली के अनुसार किसी गैस का दाब उसके अणु के पात्र की दीवार पर टकराने से उत्पन्न होता है। किसी भी गैस का दाब उस गैस के अणु के पात्र की जो दीवार है उस पर टकराने से उत्पन्न होता है। उनके विचारों को बाद में क्लासियस और क्रोनिंग ने विकसित किया था तथा सन अठारह सौ सत्तावन में उन्होंने गति समीकरण को व्युत्पन्न किया। बाद में मैक्सवेल, केल्विन, बोल्ट्जमैन तथा अन्य कई वैज्ञानिक ने अणुगतिक सिद्धांत को आधुनिक रूप दिया। तो यहाँ पे देखेंगे गैस के अणुगतिक सिद्धांत की अभिगृहित मतलब धारणाएँ। पहला है, सभी गैस बहुत अधिक संख्या में बहुत सूक्ष्म कणों से बना होता है, इन्हें अणु कहते हैं। जो गैसें होती हैं, जो गैसें होती हैं वो अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर के बनी होती है। गैसें अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर के क्या होती है, बनी होती है। इसका समर्थन, इसका सपोर्ट ये करता है कि ये पदार्थ के सामान्य कड़ी स्वभाव के अनुसार होता है। पदार्थ का स्वभाव कैसा होता है, कड़ी रूप होता है, पदार्थ कणों से मिलकर के बना होता है। तो यहाँ पे ये बताया गया है कि सभी गैसें बहुत अधिक संख्या में सूक्ष्म कणों से मिलकर के बनी होती हैं, है ना। यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि पदार्थ जो होती है कणों से मिलकर के बनी होती है, तो गैस भी तो एक पदार्थ है, वो भी तो कणों से ही मिलकर के बना होगा। तो यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है ये बात, ठीक। आगे है दूसरा, दूसरा है आपका अणु एक दूसरे से लंबी दूरी बनाते हुए पृथक होते हैं, इसलिए गैस के अणु का वास्तविक आयतन गैस के संपूर्ण आयतन की तुलना में क्या होता है, नगण्य होता है।
यहाँ पे ये बताया गया है गैस का जो वास्तविक आयतन है वो गैस के संपूर्ण आयतन की तुलना में नगण्य होता है। जैसे कि यहाँ पे इस पात्र में क्या है, गैस भरा हुआ है, है ना। अब यहाँ पे क्या होता है, मान लेते हैं किसी आ, कमरे में गैस भरा हुआ है, ये कमरा है जिसमें गैस क्या होता है, भरा हुआ है। तो हमें पता है गैस जो होते हैं एक दूसरे से दूरी बनाते हुए रखते हैं, मतलब गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं दूर दूर में रहते हैं। अब इस कमरे से में जितनी भी गैस है उसको निकाल करके हमने इस डिब्बे में बंद कर दिया है, है ना। तो मतलब दाब के साथ, एक प्रेशर के साथ इसमें बंद किया है। पहले क्या था, एक कमरे के अंदर में गैस पूरी तरीके से बिखरा हुआ था, उसके पश्चात इस गैस को कमरे से ले करके हमने कहाँ पे रखा है, इस डिब्बे में बंद कर दिया है, ठीक। तो यहाँ पे ये था कि यहाँ पे जो गैस था पूरे कमरे में था, ये, ये उसका वास्तविक आयतन नहीं है, इस गैस का ये वास्तविक आयतन नहीं है। तो यहाँ पे जो गैस का संपूर्ण आयतन है ये उसका वास्तविक आयतन। पहले क्या था, गैस कमरे में पूरी तरीके से भरा हुआ था, मतलब इधर उधर फैला हुआ था, तो उसको हमने एक डिब्बे में बंद कर दिया है एक दाब के साथ, है ना। तो दाब के साथ बंद कर दिया तो उसका आयतन इतना हो गया। तो ये हो गया संपूर्ण आयतन और ये हो गया आपका वास्तविक आयतन। तो गैस का जो संपूर्ण आयतन, गैस का जो वास्तविक आयतन है वो उसके संपूर्ण आयतन की तुलना में क्या होता है, कम होता है, नगण्य होता है। जो गैस का संपूर्ण आयतन हो, की आयतन होता है और जो गैस का वास्तविक आयतन होता है, तो जो वास्तविक आयतन होता है गैस का वो संपूर्ण आयतन की तुलना में क्या होता है, नगण्य होता है। इसी को यहाँ पे बताया जा रहा है। अणु एक दूसरे से लंबी दूरी बनाते हुए पृथक होते हैं, इसलिए गैस के अणु का वास्तविक आयतन गैस के संपूर्ण आयतन की तुलना में क्या होता है, नगण्य होता है, ठीक। इसके समर्थन में है गैस का उच्च संपीड़न संपीड़ित स्वभाव गैस के अणु के बीच लंबे खाली स्थान होने का पर्याप्त सबूत देता है। यह स्पष्ट करता है कि गैस का आयतन गैस के अणु का आयतन तथा खाली जगहों का जोड़ जोड़ होता है। गैस के अणु का आयतन खाली स्थान की तुलना में इतना कम होता है कि इसे नगण्य मान सकते हैं। समर्थन में ये कहा गया है कि गैसों में संपीड़ितता क्या होती है, अधिक होती है। गैस में संपीड़ितता अधिक होती है, गैस के जो पार्टिकल होते हैं एक दूसरे दूर दूर होते हैं, इसी कारण जब हम इसे दबाते हैं और एक छोटे डिब्बे में बंद करते हैं तो जितनी भी गैस होती है वो इस डिब्बे में आ जाती है। क्यों? क्योंकि गैस के जो पार्टिकल होते हैं उनके बीच खाली स्थान क्या होता है, अधिक होता है और वो एक दूसरे से अधिक दूरी पर रखे होते हैं, ठीक।
उसके बाद है, गैस के अणु बहुत तीव्र गति से सीधी रेखा में स्थिर गति की अवस्था में होते हैं। ये आपस में एक दूसरे से तथा पात्र की दीवार से टकराते हैं, जिन, जिससे इनकी गति टेढ़ी मेढ़ी या अनियमित हो जाती है। गैस के अणु बहुत तीव्र गति से सीधी रेखा में स्थिर गति की अवस्था में होते हैं। ये आपस में एक दूसरे से तथा पात्र की दीवार से टकराते हैं, जिससे इनकी गति टेढ़ी मेढ़ी या क्या हो जाती है, अनियमित हो जाती है। ये बताया गया है कि जो गैस के अणु होते हैं वो सीधी रेखा में गति करते रहते हैं, लेकिन जब ये आपस में टकराते हैं और पात्र, जिस पात्र में रखा जाता है उसकी दीवार से टकराते हैं तो इनकी गति क्या हो जाती है, टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। ठीक, समर्थन में कहा गया है कि इनकी अनियमित गति सिनेमा स्क्रीन पर पड़ने वाले प्रकाश पुंज में दिखती है। ठोस धूल के कण हवा में उपस्थित गैस के अणु से टकराते हैं। इन धूल के कणों की अनियमित गति को ब्राउनी गति कहते हैं। तीसरा सिद्धांत ये कहता है कि जो गैस के अणु होते हैं वो एक सीधी रेखा में गति करते रहते हैं, लेकिन जब ये आपस में गैस के जो पार्टिकल होते हैं आपस में टकराते हैं या फिर किसी पात्र की दीवार से टकराते हैं तो क्या होते हैं, ये अनियमित रूप से क्या होते हैं, गति करने लगते हैं। इसे हाँ, तो ये क्या होता है, सीधी गति ना करके अनियमित या फिर टेढ़ी मेढ़ी गति करते हैं। समर्थन में ये बताया गया है जिस तरह से जो धूल के कण होते हैं, समर्थन में क्या कहा गया है, जिस तरह से जो धूल के कण होते हैं वो वो प्रकाश पुंज से टकराते हैं, प्रकाश के पुंज से प्रकाश पुंज से टकराते हैं और इधर उधर गति करने लगते हैं, है ना। तो ये जो इसे हम लोग क्या कहते हैं, ब्राउनी गति। ब्राउनी गति इस इस चीज़ का, इस बात का समर्थन कर रहा है कि गैसों की जो गति होती है वो अनियमित हो जाती है। ठीक, गैसों की गति अनियमित या फिर टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है, क्योंकि हमने ब्राउनी गति के बारे में पढ़ा है। ब्राउनी गति में जो धूल के कण होते हैं वो प्रकाश की किरण से टकराते हैं और उनकी गति क्या हो जाती है, अनियमित हो जाती है, है ना। उसके बाद चौथा रूल है आपका, अणु का आपस में तथा पात्र की दीवार से संगठन पूर्णतः प्रत्यास्थ होता है, अर्थात संगठन के दौरान ऊर्जा का ह्रास नहीं होता, अतः अणु अपनी ऊर्जा को सुरक्षित रखते हैं। यहाँ पे ये बताया गया है चौथे सिद्धांत में, अणु जो होते हैं जब अणु आपस में टकराते हैं और पात्र की दीवार में टकराते हैं तो वहाँ पे कोई प्रत्यास्थता नहीं होती है और ना ही वहाँ से ऊर्जा निकलती है। समर्थन में ये बताया गया है यदि अणु का संगठन अप्रत्यास्थ होता तो अणु हर तो अणु हर संगठन पर अपनी ऊर्जा कम करते और अंततः ऊर्जा शून्य हो जाती। यहाँ पे इसको देखते हैं चौथे सिद्धांत को। चौथे नियम, चौथे सिद्धांत में ये बताया गया है कि जो अणु होते हैं वो आपस में टकराते नहीं, आपस में टकराते हैं और जब अणु जो होते हैं पात्र की दीवार से टकराते हैं तो वहाँ से ऊर्जा ऊर्जा क्या होती है, नहीं निकलती है। वहाँ से ऊर्जा क्या है, नहीं निकलती है, मतलब वहाँ पे ऊर्जा का ह्रास नहीं होता है। जब अणु आपस में टकराते हैं या फिर अणु जब पात्र की दीवार से टकराते हैं तो वहाँ पे ऊर्जा का ह्रास नहीं होता है। इसके समर्थन में ये कहा गया है, अणु जो होते हैं आपस में आपस में अप्रत्यास्थ होते हैं, मतलब टकरा, आपस में टकराने पर या फिर पात्र की दीवार से टकराने पर वहाँ पे ऊर्जा का ह्रास नहीं होता है। अगर ऐसा होता, अगर अणु अप्रत्यास्थ होते, मतलब उनमें ऊर्जा का ह्रास होता, तो ऊर्जा का ह्रास होने के पश्चात उनकी ऊर्जा बहुत ही क्या हो जाती, कम हो जाती या फिर अंत में बहुत ही शून्य हो जाती और जो गैस के कण होते हैं नीचे की ओर, पात्र में नीचे की ओर जम जाते, उनमें कोई गति नहीं होती। तो यहाँ पे ये बताया गया है कि अणु जो होते हैं, गैस के अणु आपस में टकरा करके या फिर पात्र की दीवार से टकरा करके ऊर्जा का ह्रास नहीं करते हैं। इसके समर्थन में ये बताया गया है कि अगर अणु से ऊर्जा का ह्रास होता तो अंत में अणु की जो ऊर्जा होती बहुत ही कम, मतलब शून्य हो जाती और अणु जो होते पात्र की दीवार में नीचे की ओर बैठ करके जम जाते, है ना। अगर पात्र की दीवार में नीचे की ओर जम जाते तो गैस में गैस में मतलब गैस के जो अणु होंगे इधर उधर गति नहीं करते और ना ही हम उसमें दाब डाल सकते हैं, मतलब उसको संपीड़ित कर पाते, क्योंकि वो ठोस रूप में में हो जाते तो वहाँ पे दाब कैसे डाल सकते हैं, है ना। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे समर्थन में बताया गया है कि यदि अणु का संगठन अप्रत्यास्थ होता तो अणु हर संगठन पर अपनी ऊर्जा कम करते, अतः ऊर्जा शून्य हो जाती, अतः अणु विश्राम अवस्था में आ जाते और पात्र की सतह पर जम जाते। इस प्रकार अतः अणु विश्राम में रहते हैं और पात्र की दीवार से नहीं टकराते हैं और गैस में कोई दाब नहीं होता, परंतु ऐसा नहीं होता है, है ना। वो टकराने के पश्चात ऊर्जा का ह्रास नहीं करते हैं, मतलब वो अप्रत्यास्थ नहीं होते हैं, बल्कि क्या होते हैं, प्रत्यास्थ होते हैं। पांचवें सिद्धांत में कहा गया है गैस का दाब गैस के अणुओं के पात्र की दीवार से टकराने से उत्पन्न होता है। जो गैस में दाब होता है वो गैस के अणु के पात्र की दीवार में टकराने से उत्पन्न होता है। समर्थन में ये कहा गया है या फिर ये पुष्टिकरण किया गया है, जब अणु पात्र की दीवार से टकराते हैं तो वो उस प्रति इकाई क्षेत्रफल पर बल उत्पन्न करते हैं। सभी अणु के सभी टक्करों का योग गैस के कुल दाब को दर्शाता है।
गैस का दाब गैस के अणु के पात्र की दीवार से टकराने से उत्पन्न होता है। जो गैस में दाब आप लोग महसूस करते हो, वो दाब किस कारण होता है? वो दाब गैस के अणु के पात्र की दीवार से टकराने से उत्पन्न होता है। पुष्टिकरण में ये बताया गया है, जब अणु पात्र की दीवार से टकराते हैं तो वो उस पर प्रति इकाई क्षेत्रफल बल उत्पन्न करते हैं। जब जो गैसें होती है पात्र की दीवार से टकराती है तो इकाई क्षेत्रफल जो गैस होती है उस पर दाब उत्पन्न करती है और सभी अणु के सभी टक्करों का योग गैस के कुल दाब को दर्शाती है। पांचवें सिद्धांत में ये बताया गया है कि जो गैस का दाब होता है वो गैस के पात्र की दीवार में बल उत्पन्न करने पर या फिर टकराने पर उत्पन्न होता है। गैस में जितना दाब होता है वह दाब गैस के अणु के पात्र की दीवार में टकराने से उत्पन्न होता है। इसका समर्थन में ये कहा गया है कि जब गैसें आपस में टकराती है या फिर गैसें जब किसी दीवार से टकराती है, पात्र की दीवार से टकराती है तो वहाँ पे क्या उत्पन्न होती है? बल उत्पन्न होती है। जब गैसें आपस में टकराती है या फिर पात्र की दीवार से टकराती है तो वहाँ पे क्या उत्पन्न होती है? बल उत्पन्न होती है, है ना। और यहाँ पे जितना बल होता है उस बल, उतना बलों का योग उस गैस में जितना दाब होता है उसके बराबर होता है। यहाँ पे गैसें आपस में टकराती है तो बल उत्पन्न होता है और यहाँ पे जितना बल होता है उन बलों का योग, उन बलों का योग उस गैस में जितना दाब होता है उसके क्या होता है? बराबर होता है। ठीक। छठवें सिद्धांत में बताया गया है कि गैस में कोई आकर्षण तथा प्रतिकर्षण बल नहीं होता है, वे पूर्णतः स्वतंत्र होती हैं। गैस में जो, गैस के जो अणु होते हैं उनमें ना तो आकर्षण बल काम करता है और ना ही उनमें प्रतिकर्षण बल काम करता है। इसके समर्थन में ये बताया गया है कि गैस के अणु इस तरह से वितरित होते हैं कि उनमें आपस में कोई आपसी अंतर अंतरक्रिया बल नहीं होती है। मतलब ये है कि गैस के अणु में कोई आकर्षण और प्रतिकर्षण बल नहीं होता है। इस बात का समर्थन इससे मिलता है कि जब गैस का दाब कम किया जाता है, जब हम लोग गैस को किसी डिब्बे में बंद किए हैं, ठीक, और डिब्बे उसके पश्चात जब उस डिब्बे के ढक्कन को निकालते हैं तो गैस क्या होती है, पूरे कमरे में फैल जाती है। इसका मतलब ये है कि उनमें गैस में, गैस के जो पार्टिकल हैं उनके बीच आकर्षण बल काम नहीं कर रहा है। अगर आकर्षण बल काम करता तो गैस जो है वैसी का वैसी रहती है ना, वो एक दूसरे से दूर मतलब कमरे में नहीं फैलती। तो इसके, इसके सम यहाँ पे बताया गया है कि गैस के अणु में ना तो आकर्षण बल काम करता है और ना ही प्रतिकर्षण बल। अगर आकर्षण और प्रतिकर्षण बल काम करता तो गैस जो है उसमें दाब कम करने पर वह वह क्या होती है, फैलती है। लेकिन क्या होता है, अगर उनमें आकर्षण और प्रतिकर्षण बल काम करता तो उसमें कितना भी दाब को कम करे वो वैसे का वैसी रहती, वो ना तो कमरे में फैलती और ना ही अपने वातावरण में इधर उधर फैलती, है ना। अब सातवां बताया गया है, अणु जो है विभिन्न वेगों से गति करती है, अतः उनमें गतिज ऊर्जा विभिन्न होती है वह गैस के अणु की औसत गतिज ऊर्जा परम ताप के समानुपाती होती है। गैस के जो अणु होती है वे अलग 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 वेग से क्या होती है, इधर उधर गति करती है, क्योंकि उनमें गतिज ऊर्जा होती है। गैसों में क्या होती है, गतिज ऊर्जा होती है। इसी गतिज ऊर्जा के कारण वो अलग अलग वेग से गति करती है। और जब गैसों की गतिज ऊर्जा को कम कर दिया जाता है तो क्या होती है, मतलब ये है कि अगर गैस को में ताप डालते हैं, गैस को गर्म करते हैं तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाती है, कम हो जाती है और क्या हो जाती है, वो ज़्यादा गति नहीं कर पाती है। अणु में गतिज ऊर्जा होता है, इसके कारण क्या होता है, गैस के पार्टिकल जो होते हैं इधर उधर गति करने लगते हैं। लेकिन जब गैस को हम लोग गर्म करते हैं, मतलब उसमें ताप डालते हैं, तो अणु की गतिज ऊर्जा क्या हो जाती है, कम हो जाती है, है ना। और क्या हो जाती है, और अधिक गर्म करते हैं गैस को तो क्या होती है, उसकी गतिज ऊर्जा और ही ज़्यादा हो जाती है और वो वाष्प में कन्वर्ट हो जाती है और इधर उधर पूरी तरीके से फैल जाती है। ठीक, अगर गैस को हम ठंडे करते हैं, मतलब ताप बढ़ाते हैं तो गतिज ऊर्जा बढ़ती है, लेकिन ताप कम करेंगे तो गतिज ऊर्जा क्या होगी, कम होगी। ताप बढ़ाते हैं तो गतिज ऊर्जा बढ़ती है और गैस के जो पार्टिकल होते हैं इधर उधर और ज़्यादा मात्रा में और अधिक गति करने लगते हैं। लेकिन ताप को बढ़ा, तम, ताप को क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। मतलब गैस को जब ठंडा करते हैं तो गतिज ऊर्जा क्या हो जाती है, कम हो जाती है। आठवें सिद्धांत में ये बताया गया है कि गैस के अणु में गुरुत्वाकर्षण का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। गैस के जो अणु होते हैं, गैस के जो पार्टिकल हैं, उस पर गुरुत्वाकर्षण बल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। समर्थन में ये बताया गया है कि गैस के मिश्रण में भारी गैस परत नहीं बनाती है, ये विसरण के कारण समांगी मिश्रण बनाती हैं। गैस के मिश्रण में भारी गैस परत नहीं बनाती है, ये मिश्रण के कारण समांगी मिश्रण बनाती है। जैसे एक हवा से भरे सिलेंडर को हवा से भरी गैस के सिलेंडर के ऊपर उल्टा रखा जाए तो गैस हवा से भरे सिलेंडर में जाते हैं, अर्थात यहाँ गुरुत्वाकर्षण का कोई प्रभाव नहीं होता है। तो यहाँ पे सातवां आठवें सिद्धांत में ये बताया गया है कि गैस के अणु में जो गुरुत्वाकर्षण बल है उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है।
समर्थन में ये बताया गया है कि जो गैस के मिश्रण हैं, विभिन्न गैस के मिश्रण हैं, मतलब गैसों को आपस में मिला दिया गया है, तो जो भारी गैस होती है वो अपना अलग से परत नहीं बनाती है। ठीक, जो भारी गैस होगी वो अपना अलग से परत नहीं बनाएगी, बल, बल्कि सभी गैस समांगी रूप से एक दूसरे पर मिल जाएगी। आठवें सिद्धांत के समर्थन में ये बताया गया है कि विभिन्न गैसों को क्या कर रहे हैं हम लोग, आपस में मिला रहे हैं। मान लेते हैं एक गैस क्या है, भारी है, और एक गैस क्या है, हल्की है। तो दोनों गैस को मिला करके हमने यहाँ पे मिश्रण तैयार किया है। तो जब हम लोग मिलाते हैं तो जो भारी गैस होती है वो अपना अलग से परत, एक अलग परत नहीं बनाती है, बल्कि जो भारी गैस होती है वो भी हल्की गैस के साथ क्या हो जाती है, पूरी तरीके से मिल जाती है और समांगी मिश्रण बनाती है। क्या बनाती है, समांगी मिश्रण बनाती है। यहाँ पे भारी गैस है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो नीचे में क्या हो जाएगी, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण नीचे में बैठ जाएगी। भारी मिश्रण होने के साथ, होने के बावजूद भी ये क्या होती है, जो दूसरे गैस होते हैं उसके साथ पूरी तरीके से घुल मिल जाती है। ठीक, तो यहाँ पे गैसों के अणुगतिक सिद्धांत के बारे में हमने देखा। इसके आठ से आठ अभिगृहित आठ मुख्य धारणाएँ यहाँ पे प्रस्तुत की गई हैं। पहले में ये बताया गया है कि सभी जो गैस होते हैं वो बहुत ही सूक्ष्म कणों से मिलकर के बने होते हैं, है ना। जो कण होते हैं, जो गैस के अणु होते हैं, परमाणु होते हैं, वो एक दूसरे से बहुत अधिक दूरी पर होते हैं। और गैस के जो अणु होते हैं वो क्या होते हैं, एक सीधी रेखा में चलते रहते हैं। लेकिन जो गैस के अणु आपस में टकराते हैं और जब पात्र की दीवार से टकराते हैं तो उनकी गति क्या हो जाती है, अनियमित या फिर टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। जब गैस के अणु आपस में टकराते हैं या फिर किसी पात्र की दीवार से टकराते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, वो प्रत्यास्थ हो जाते हैं, मतलब वहाँ से ऊर्जा नहीं निकलती है, है ना। और है कि गैस के जो अणु होते हैं उनमें ना तो आकर्षण बल काम करता है और ना ही प्रतिकर्षण बल काम करता है। गैस में गुरुत्वाकर्षण बल का भी मतलब जो गैस के अणु होते हैं उनमें गुरुत्वाकर्षण बल भी काम नहीं करता है। ठीक, तो ये है गैस का अणुगतिक सिद्धांत। अब आगे देखते हैं गैसों का द्रवण, मतलब गैस को किस किन तरीकों से द्रव में कन्वर्ट किया जा सकता है, मतलब गैस को किन किन तरीकों से द्रव में बदला जा सकता है। तो अगर गैस को द्रवित कराना है, गैस को द्रव में बदलना है, तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, ताप कम करना पड़ेगा। उसके और, और क्या कर सकते हैं, और दाब में वृद्धि करके भी कर सकते हैं। अगर गैस को द्रव में बदलना है तो सबसे एक काम हम लोग ये कर सकते हैं कि गैसों का ताप कम करके हम लोग गैस को द्रव में बदल सकते हैं। दूसरा ये है कि गैसों का जो दाब है उसमें वृद्धि करके उसे हम लोग द्रव में बदल सकते हैं। तो गैसों का द्रवण जो है पहला ताप कम करके कर सकते हैं और दूसरा है दाब में वृद्धि करके।
है ना। यहाँ पे एक पात्र में गैस भरी हुई है। जब इसको हम लोग ताप कम करेंगे, मतलब ताप कम करेंगे मतलब इसको हम लोग क्या करेंगे, ठंडा करेंगे। तो ठंडा करेंगे तो इसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। जो गैस की गतिज ऊर्जा हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और गैस जो है किसमें कन्वर्ट हो जाएँगे, द्रव में बदल जाएँगे। ठीक, जब गैस में हम लोग ताप कम करते हैं, ताप कम करते हैं तो गैसों की जो गतिज ऊर्जा होती है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है और गैस द्रव में बदल जाते हैं। दूसरा ये है कि दाब में वृद्धि करके, इसमें गैस है, इसमें गैस है तो इसमें दाब में वृद्धि हम लोग करेंगे तो इसमें जो पार्टिकल होंगे वो क्या होंगे, पास पास आएँगे। गैस में, गैस के जो अगर इसमें दाब में, दाब में वृद्धि कर दें, दाब में वृद्धि करें तो गैस के जो पार्टिकल होंगे वो क्या हो जाएँगे, पास पास आएँगे और पास पास आएँगे जिससे क्या हो जाएगा, जो गैस है वो किसमें बदल जाएगा, अब गैस है वो किसमें बदल जाएगा, द्रव में बदल जाएगा, है ना। तो पहला है हम लोग ताप में कम करके गैस को द्रव में बदल सकते हैं। दूसरा ये है कि दाब में वृद्धि करके जो गैस है उसको द्रव में बदल सकते हैं। लेकिन क्या होता है, दाब में अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में दाब लगा रहे हैं, शुरुआत में जैसे कि दाब लगाए हैं तो गैस जो है द्रव में बदल गया है, लेकिन अगर इतना हम लोग दाब लगा रहे हैं कि जो गैस है वो और पास नहीं आ रहा है, तो जैसे कि गैस यहाँ पे था तो हमने दाब लगाया तो गैस क्या हो गया, पास पास आ गए इतना। अगर इसमें और दाब लगाएँ, और ही दाब लगाएँ तो ये और पास ना आकर के क्या हो जाते हैं, दूर चले जाते हैं, मतलब उनमें प्रतिकर्षण बल काम कर लेता है। तो ये ज़्यादा उचित तरीका नहीं है गैस को द्रव में बदलने का, बल्कि ताप कम करके, ये ताप कम करके हम लोग गैस को आसानी से द्रव में बदल सकते हैं, ये ज़्यादा उचित, उचित तरीका है। ठीक, तो यहाँ पे गैसों का द्रवण दो तरीके से हम लोग कर सकते हैं। गैसों के द्रवण को समझाने के लिए एंड्रूज ने एक ग्राफ प्रस्तुत किया था। एंड्रूज ने CO2 के द्रवीकरण संबंधित एक प्रयोग दर्शाया था। ठीक, अब आगे देखते हैं क्रांतिक ताप। तो क्रांतिक ताप वह ताप है जिस पर किसी गैस को द्रवित कराया जा सकता है। क्रांतिक ताप वह ताप है जिस पर किसी गैस को द्रवित कराया जा सकता है, परंतु इस ताप के ऊपर गैस को उच्च दाब लगाने पर भी द्रवित नहीं कराया जा सकता है। क्रांतिक ताप होने पर हम लोग क्रांतिक ताप एक निश्चित ताप है जिस पर हम लोग गैस को द्रव में बदल सकते हैं, लेकिन क्रांतिक ताप के ऊपर अगर हम लोग दाब लगा रहे हैं, क्रांतिक ताप के ऊपर मतलब क्रांतिक ताप से अधिक, मतलब इकतीस अंश, इकतीस दशमलव एक अंश सेंटीग्रेड आपका क्रांतिक ताप है। तो जैसे कि पचास अंश सेंटीग्रेड पर हम लोग दाब को बढ़ा रहे हैं, तब भी गैस जो है द्रव में बदल नहीं सकती है। मतलब क्रांतिक ताप पर ही गैस जो है द्रव में बदलती है। अगर इस ताप के ऊपर ऊपर में हम लोग ताप को रख रहे हैं, जैसे पचास अंश सेंटीग्रेड ताप को रखे हैं, है ना, और गैस को, गैस में दाब लगा रहे हैं, तो जो है गैस जो है द्रव में नहीं बदल पाएगा। ये है आपका क्रांतिक ताप, है ना। तो क्रांतिक ताप पर जो गैस होगा वो किसमें बदल जाएगा, द्रव में बदल जाएगा। मान लेते हैं अगर ताप को हम लोग क्रांतिक ताप के ऊपर रखे हैं, कितना, पचास अंश सेंटीग्रेड रखे हैं, है ना, पचास अंश सेंटीग्रेड, तो इस ताप पर जो गैस है, जो गैस है उसमें अगर दाब लगाएँ, दाब लगाएँ तो ये जो गैस है वो किसमें, द्रव में बदल नहीं पाता है, क्योंकि क्रांतिक ताप ही गैस, ताप पर ही गैस जो है द्रव में बदलता है। और इस ताप के ऊपर चाहे उस गैस पर कितना भी दाब हम लोग लगा लें, इस ताप के ऊपर, इस ताप के ऊपर अगर ताप रखें और उस गैस में कितना भी दाब लगा लें तो वो द्रव में नहीं बदल पाता है, ठीक। उसके बाद है क्रांतिक दाब। क्रांतिक ताप पर किसी गैस को द्रवित कराने के लिए दाब के जिस मान की आवश्यकता होती है उसे क्रांतिक दाब कहते हैं। इसे पीसी से प्रदर्शित करते हैं। क्रांतिक दाब वह दाब है जब किसी, जब किसी गैस को, जब किसी गैस को क्रांतिक ताप पर, क्रांतिक ताप की सहायता से या फिर क्रांतिक ताप पर दम, द्रव में बदला जाता है, तब उस पर जितनी हमें दाब की आवश्यकता होती है वो ही उसकी क्रांतिक दाब कहलाती है। उसके बाद क्या है, क्रांतिक आयतन। क्रांतिक ताप व क्रांतिक दाब पर किसी गैस के एक अणु के आयतन को उसका क्रांतिक आयतन कहते हैं। क्रांतिक ताप पर और क्रांतिक दाब पर कोई अणु है, कोई गैस का अणु है, तो उसके एक अणु का जितना आयतन होगा, उसके एक अणु का जितना आयतन होगा, जित एक अणु उसका जितना जगह लेगा वही उसका क्रांतिक आयतन कहलाएगा। इसे वीसी से प्रदर्शित करते हैं, ठीक।